हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel study करो पर। तो फ्रेंड्स, आज का हमारा जो चैप्टर है क्लास 11th hornbill subject का आठवां चैप्टर। जी हाँ फ्रेंड्स, जो आप लोगों का आठवां चैप्टर है, आठवां लेसन है Silk Road. तो ये वाला जो आप लोगों का चैप्टर है, तो इस वीडियो में आप लोगों को इसी चैप्टर का full solution, full explanation, Hindi में क्वेश्चन आंसर सब कुछ मिलने वाला है। सभी कुछ आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगा। ओके, फुल सोल्यूशन मैं आप लोगों को देने वाला हूं, तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना, कम्प्लीटली वॉच करना, कहीं पर भी स्किप मत करना। तो फ्रेंड्स, आप लोग पहले इस लेसन की समरी को अच्छी तरह से हिंदी में पढ़ लेना, ताकि आप लोगों को यह पार्ट समझ में आ जाए कि यह पार्ट किस पर आधारित है। ओके, ताकि आप लोगों को क्वेश्चन आंसर में कोई दिक्कत ना हो। इसके बाद फ्रेंड्स, हम लोग देखेंगे आपके बुक में जो क्वेश्चन है, टेक्सचुअल क्वेश्चन, उनको देखेंगे, उनके क्वेश्चन आंसर देखेंगे। इसके बाद लास्ट में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन फॉर एग्जामिनेशन, परीक्षा के लिए जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है इस पार्ट से, उनको देखेंगे। ओके, तो ये तीन चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो में देखने को मिलेंगी, तो आप लोग वीडियो को अच्छी तरह से ध्यान से देखना। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देर के हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, चैप्टर 8 है Silk Road, राइटर है निक मिडल्टन। ओके, लेसन का नाम यानी चैप्टर का नाम और उसके राइटर का नाम जरूर से याद रखना। तो फ्रेंड्स, इसके बाद समरी। ओके, यदि आप लोग इस पार्ट की समरी को पहले इंग्लिश में देखना चाहते हैं हाईलाइटेड पॉइंट्स के थ्रू, तो आप लोग देख सकते हैं। इसके बाद मैं आप लोग को इसकी समरी हिंदी में दिखाऊंगा। तो यदि आप लोग देखना चाहते हैं इंग्लिश में पहले, तो आप लोग देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, आप लोग देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही साथ आप लोग इस वीडियो को भी लाइक ज़रूर कर देना। ओके, इतना काम आप लोग ज़रूर कर दें। तो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं समरी इन हिंदी, इस पार्ट की समरी आप लोग हिंदी में देख सकते हैं ताकि आप लोगों को यह पार्ट समझ में आ जाए। तो आप लोग अच्छी तरह से देख लीजिए, मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ सब कुछ। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं चैप्टर 8 Silk Road लेसन की समरी जो है, तो आप लोग पढ़ लीजिए 2-3 बार। यदि आप लोग इस समरी को पढ़ लेंगे हिंदी में तो आप लोगों को यह पार्ट समझ में आ जाएगा। तो आप लोग देखते जाइए। इसके बाद है फ्रेंड्स वर्ड मीनिंग। ओके, हम लोग देखेंगे इसके बाद वर्ड मीनिंग, जो कि आप लोगों के बुक में इस चैप्टर में जो डिफिकल्ट वर्ड है तो उनकी मीनिंग आप लोग देख सकते हैं। ये है मीनिंग्स, तो आप लोग देख लीजिए।
इसके बाद फ्रेंड्स मेन चीज़ जो है NCERT textual question solved है, जो कि आप लोगों के बुक के क्वेश्चन है, ओके, एक्सरसाइज है, उनको देखेंगे। तो अंडरस्टैंडिंग the text के थ्रू जितने भी क्वेश्चन है तो उनके आंसर आप लोग नोट कर लीजिए, यहाँ आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे, तो आप लोग देखते जाइए। तो आप लोग देख लीजिए फ्रेंड्स, सभी क्वेश्चन को अच्छी तरह से नोट कर लीजिएगा। ये आप लोगों की बुक में जो आप लोगों के क्वेश्चन है तो उनके आंसर मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। टॉकिंग अबाउट the text, तो इसके अंतर्गत जो भी क्वेश्चन है तो वो आप लोग देख लीजिए। इसके बाद थिंकिंग अबाउट लैंग्वेज, इस पर बेस्ड जो क्वेश्चन है तो वो आप लोग देख सकते हैं, सभी को नोट कर लीजिए। इसके बाद है guess the meaning of the following words, जैसे कोरा, ट्रोकवा, क्यांग, तो इनका आंसर भी आप लोगों को दिख रहा होगा, हिंदी में मीनिंग्स हैं ये और इंग्लिश में भी, तो देख सकते हैं आप लोग। वर्किंग विथ वर्ड्स, तो ये जो क्वेश्चन है तो इनको भी आप लोग देख लीजिए। इसके बाद नोटिसिंग फॉर्म में जो क्वेश्चन दिए गए हैं तो इनका भी सोल्यूशन आप लोग देख सकते हैं। थिंग्स टू do, तो जो यहाँ लिखा है इसको भी आप लोग पढ़ सकते हैं, उतना खास नहीं है, बस आप लोगों को समझने के लिए यहाँ दिया गया है ताकि आप लोगों को कॉम्प्रिहेंसिव पावर बढ़े।
इसके बाद फ्रेंड्स जो क्वेश्चन है, अदर क्वेश्चन जो कि आप लोगों की बुक में नहीं है लेकिन एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस फॉर एग्जामिनेशन। तो पहले आप लोग शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन देख लीजिए जो कि है 30 से 40 वर्ड्स में लिखने के लिए। तो आप लोग सभी को तैयार कर लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। तो आप लोग देख लीजिए, आप लोग देखते जाइए। फ्रेंड्स यदि आप लोगों ने इसकी पहले वाली वीडियो नहीं देखा है जिसमें मैंने इस चैप्टर से पहले जितने भी चैप्टर्स थे उनका सोल्यूशन भी मैंने दे दिया है वीडियो में, आप लोग क्रमशः उन वीडियोस को देख सकते हैं। जिस भी चैप्टर का आप लोग सोल्यूशन चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में वीडियोस का लिंक है, आप लोग जिस भी वीडियो को देखना चाहते हैं, जिस भी चैप्टर का सोल्यूशन, आप लोग जाकर देख लेना, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दी गई है। इसके बाद आगे आप लोग देख लीजिए क्वेश्चन। इसके बाद friends long answer type question जो कि आते हैं 100 से 120 वर्ड्स में लिखने के लिए, 100 to 120 words each. तो इस टाइप क्वेश्चन देख लीजिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आप लोग देख सकते हैं। फ्रेंड्स मैं आप लोगों से एक बार फिर से कह रहा हूं कि आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल के ऑप्शन पर सिलेक्ट जरूर कर दीजिएगा, ओके, ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को पहुंच जाए, आप लोगों के पास पहुंच जाए और आप लोग वीडियो को सबसे पहले देख पाएँ। और आप लोग इस वीडियो को भी लाइक ज़रूर से ज़रूर कर देना। आप लोग सभी क्वेश्चन को देखते जाइए। तो फ्रेंड्स यहीं तक था इस लेसन का सोल्यूशन। मैंने आप लोगों को इस लेसन से रिलेटेड सभी चीज़ें बता दी हैं, चाहे वो आप लोगों के इस चैप्टर की समरी हो हिंदी में, ताकि आप लोग समझ में आ जाए, वो मैंने आप लोगों को बता दी है। टेक्सचुअल क्वेश्चन जो कि आप लोगों की बुक के हैं वो भी मैंने आप लोगों को दिखा दिया है, क्वेश्चन आंसर। और साथ ही साथ जो आप लोगों के परीक्षा के लिए, एग्जाम के लिए अदर इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस लेसन से हैं, उनको भी मैंने आप लोगों को बता दिया है। आप लोगों ने देख लिया होगा, उम्मीद करता हूँ। आप लोग इन सभी क्वेश्चन को अच्छी तरह से नोट जरूर कर लीजिएगा, ओके। तो चलिए फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मिलता हूँ आप सभी से अगले चैप्टर के सोल्यूशन के साथ अगली वीडियो में, ओके। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।